कोरोना महमारी पर अंकुष लगाने के लिए 18 वर्ष से अधिक आयो के लोगों को भी टीका करन किया जाता है उप सीविल सरजन एवं कोरोना वैक्सीन के जिला नोडल अधिकारी डॉक्टर नवनीत ने बताया कि जिले में अब तक लगबग एक लाख बीस हजार से अधिक लोगों का टीका करन किया जा चुका है और उन्होंने बताया कि प्रदेश सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए वैक्सीनेशन का कारिक किया जा रहा है अधारा से लेकि 44 साल के जो लोग हैं उनका कोविड वैक्सीनेशन स्टार्ट कर दिया गया है और इसके लेकर हमारे जो यंगर एज ग्रूप है उसमें काफी उत्सा देखने को आ रहा है हमने स्टार्टिंग में 1000 स्लोट परते दिन उपन किये थे तो हमने देखा कि वो लगवग 5 मिनिट में ही भरे जा रहे हैं तो उसके बाद हमने फिर इसको बढ़ा कर दो हजार स्लोट परते दिन कर दिया है आज जिले में 10 जग है कोवड वैक्सिनेशन हो रहा है 18-44 गूरूप का और देरे देरे हम इसको पिएच सिस तर तक लेके जाएं तीका करण करवाने आए व्यक्तियों ने बताया कि उन्हें तीका करण करवाने के समय किसी भी तरह की कोई परिशानी नहीं हुई है उन्होंने कहा कि सभी लोगों को स्वेम को और दूसरों को सुरक्षित करने के लिए यहटी का अवश्य लगवाना चाहिए करोना चाहिए ताकि हम करोना से लड़ सके और हम अपने लाइफ में आगे बढ़ सके जी मैं सिर्फ यही बोलना चाहूंगी कि गॉर्मेंट अपनी तरफ से कर लिया है तो हमें वेक्सिनेशन करवानी चाहिए और अपनी तरफ से कॉंट्रिबूट करना चाहिए ताकि यह पैंडायमिक जल्दी से जल्दी खतम हो जाए मैंने अभी वेक्सिनेशन कराया है बहुत जादा इंपोर्टेंट है वेक्सिनेशन कराना बहुत अच्छे तरीके से डॉक्टर डील कर रहे हैं और पांच मिनिट लगती है कुछ नहीं लग रहा आप जरूर वेक्सिनेशन कराएं डरे मत बिल्कुल भी वेक्सिनेशन संक्रमित संक्रमण रूकेगा और मैं चाहता हूं कि सभी वेक्सिन लगए अच्छी वागा